सवाल बोल दियो। हाँ दूसरा देखो इधर दिया है इन्होंने क्यू ए बराबर
दो माइक्रोकुलाम क्यू बी बराबर पाँच माइनस पाँच माइक्रोकुलाम फिर क्यू सी बराबर दो माइक्रोकुलाम
कितना,
प्लस में दो माइक्रोकुलाम
हाँ
क्यू डी बराबर माइनस पाँच माइक्रोकुलाम
ये 10 सेंटीमीटर, यानी कि आर बराबर जो है वो 10 सेंटीमीटर दिया इन्होंने।
एक वर्ग के केंद्र पर स्थित एक आवेश जिसका मतलब कि क्यू आवेश
एक क्यू का मान दिया है कितना, 1 माइक्रोकूलम। अब देखो सवाल उन्होंने दिया है, सवाल जो है ना वो तुम्हें ऐसा समझ नहीं आएगा, सवाल जो वो चित्र बना के समझ में आएगा।
इस पर बल कितना
हाँ जी हाँ, कौन सा सवाल हो रहा है पता है कुछ? तो इधर देख लो आप जरा, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। ए बराबर जो है वो 2 माइक्रोकूलम रखा है यहाँ, बी पर कितना है माइनस के 5 माइक्रोकूलम, सी पर है 2 माइक्रोकूलम और डी पर है माइनस के 5 माइक्रोकूलम। वो कह रहे हैं इनके केंद्र पर एक आवेश क्यू रखा है, क्यू बराबर है 1 माइक्रोकूलम। तो इनके इस पर लगने वाला बल निकालेंगे, तो यानी कि इसके कारण अलग बल निकालेंगे, इसके कारण अलग, इसके कारण अलग, इसके कारण अलग। तो देखो जब इसके कारण निकालेंगे तो ये क्यू वन बन जाएगा, ये क्यू टू बन जाएगा, दोनों के कारण निकालेंगे तो हमें बीच की दूरी चाहिए, बीच की दूरी चाहिए। और बीच की दूरी निकालने का तरीका ये होता है कि जो घन इसकी भुजा होती है वो ए होती है, तो विकर्ण कितना हो जाता है, घन का सॉरी वर्ग का विकर्ण, और विकर्ण हो जाता है root two A, root two A हो जाता है। तो आधा कितना हो जाएगा, अर्ध विकर्ण, अर्ध विकर्ण हो जाएगा root two A upon two. A की वैल्यू अभी हम बाद में लगा देंगे, हमें ये मिल गया, अभी ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी मिल गई हमें ये। अब ये क्या आया है, अर्ध विकर्ण जो है ये अगर हम इसे ओ मानेंगे ना तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी देखो ओ ए बी आई है, ओ बी बी यही है, ओ सी बी यही है, ओ डी बी यही है और root two A upon two है।
यहाँ से यहाँ तक की सबकी दूरी मिल गई हमें। इसके कारण अलग निकालेंगे, इसके कारण अलग निकालेंगे, चार बार बल निकालना पड़ेगा हमें। तो हम कहेंगे उधर ए तथा ओ के मध्य, ए तथा ओ के मध्य बल, और ए तथा ओ के मध्य बल जब हम निकालेंगे तो एफ वन बराबर one upon four pi epsilon naught. अब यहाँ क्यू वन की जगह तो क्यू ए आ जाएगा, क्यू टू की जगह क्यू ओ आ जाएगा, Q one Q two upon R one square कर दो। आर वन मान लिया हमने, ये ये आर वन मान लिया, इसे हम are to मान लेंगे, इसे हम आर थ्री मान लेंगे, इसे हम आर फोर मान लेंगे। दूरी सब में वही चलेगी। या सबसे अच्छा है हमारे पास O A, O B, O C, O D, और ये हमारे पास मान है तो यहाँ हम कर देंगे ओ ए का वर्ग। अब बात आ जाती है दिशा निकालने की, ठीक है जी। दिशा कैसे निकालें इन दोनों के मध्य, तो देखो उधर ये बल भी प्लस है, ये बल भी प्लस है, समझ रहे हो, दोनों प्लस प्लस है, प्लस प्लस है मतलब क्या, प्रतिकर्षित कर रहे हैं। ये जो है ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर रहे हैं। जब प्रतिकर्षित करते हैं तो एक बल उधर को भागेगा, एक बल उधर को भागेगा दूसरी साइड को। तो <clears throat> इसकी दिशा लिख देंगे हम, ओ पर लगने वाले बल की दिशा जो होगी, आ, ये बल जो है वो तुम्हारा ऐसा आ रहा है, ये बल ऐसा आ रहा है, और ये दोनों मिलके, और जी और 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 ओ ए दिशा ये, ठीक है। ये एक दूसरे से दूर भागेंगे, दूर भागेंगे तो ये इस साइड में चले जाएँगे, ये बल आ जाएगा एफ वन। चलो चारों की दिशा एक साथ लिखेंगे, यहाँ तक आ जाओ। समीकरण नंबर एक, देखो अभी हमने क्या निकाला है, इसके और इसके मध्य बल निकाला है, अब इसके और इसके मध्य बल निकालेंगे। तो हम कहेंगे बी तथा ओ के मध्य बल, और वो आ जाएगा एफ टू, एफ टू बराबर one upon four pi epsilon naught Q B Q zero upon O B का स्क्वायर। ये है, ये है इतना। फिर आ जाता है समीकरण नंबर दो आ गई है। फिर आ जाता है सी तथा ओ के मध्य बल, और सी तथा ओ के मध्य बल जब निकालेंगे तो ये आ जाएगा F three one upon four pi epsilon naught और Q C Q zero upon O C का स्क्वायर और समीकरण नंबर तीन। फिर निकालेंगे ओ कौन सा डी, डी तथा ओ के मध्य बल one upon four pi epsilon naught, ये तो सी था, यहाँ डी, यहाँ ओ और यहाँ जाएगा ओ डी का स्क्वायर। अब जो है हमारे पास चारों बल आ गए, एक बल इधर आ गया, एक इधर आ गया, एक इधर आ गया, एक इधर आ गया। अब अगर जो हम ध्यान से देखेंगे तो इस बल की दिशा तो इस ओर होती है और ये दोनों प्लस है तो इस बल की दिशा जो वो इस ओर होती है, यानी कि ओ ए और ओ सी एक दूसरे के विपरीत हैं, एक इधर को एक इधर को, तो जब परिणामी बल निकालेंगे तो आपस में घट जाएँगे। समझ में आ रहा है क्या होगा? हम निकालेंगे ऐसे करके कि ओ ए तथा ओ सी का परिणामी बल, और परिणामी बल जब हम निकालेंगे एफ डैश तो वो यहाँ आ जाएगा एफ वन या एफ वन और माइनस एफ टू। चूंकि ऐसे लिख देंगे, चूंकि दिशाएं विपरीत हैं, तो जब F one minus F two तो इसकी वैल्यू लगा देंगे one upon four pi epsilon naught F one, Q A का मान कितना है दो गुणा दस की घात माइनस छः, याद रखना ए का मान, क्यू जीरो का मान आ जाएगा एक गुणा दस की घात माइनस के छः, एक माइक्रोकुलाम होता है। ओ ए का मान जो है वो root two A upon two हो जाएगा का वर्ग, माइनस एफ टू का एफ थ्री का, क्योंकि इसके और इसके मध्य परिणामी बल निकाल लें हम, तो एफ थ्री का एफ थ्री की वैल्यू लगा देंगे one upon four pi epsilon naught, Q C कितना है सी वो दो गुणा दस की घात माइनस छः है, क्यू जीरो, क्यू जीरो का मान है एक गुणा दस की घात माइनस छः और दूरी आ गई है root two A upon two, ये दूरी सबके लिए सेम काम करेगी। ये दोनों मान बराबर हैं तो अतः क्या हो जाएगा परिणामी बल जो आएगा वो एफ डैश जीरो आ जाएगा। इन दोनों का इन दोनों के कारण निकाला हमने। ऐसे ही हम निकालेंगे, अ, ओ बी, ओ बी तथा ओ, ओ डी के मध्य परिणामी बल और एफ डबल डैश। अब इनकी दिशा देखो, देखो एक मा-, एक बल जो ये तो है वो सॉरी एक आवेश जो ये तो है प्लस का, ये माइनस का है, तो एक दूसरे में आकर्षण बल लगेगा इसमें, समझ रहे हो? आकर्षण बल, आकर्षण बल मतलब कि ये, ये अपनी ओर को आपस में खींचेंगे और ये अपनी ओर को आपस में खींचेंगे, इन दोनों की दिशा विपरीत हो जाएगी आकर्षण बल की वजह से, ये अपनी ओर को खींचेगा, ये अपनी ओर को खींचेगा। तो क्या होगा कि जब हम इसका परिणामी बल निकालेंगे तो ये भी आपस में घटेंगे और घटेंगे तो ये आ जाएगा एफ टू माइनस के एफ फोर, ये एफ टू ये एफ फोर। वैल्यू लगा देंगे one upon four pi epsilon naught और क्यू, क्यू की वैल्यू देखो पाँच गुणा दस की घात माइनस के छः, बी की वैल्यू लगा रहे हैं हम, और इसकी वैल्यू तो वन रहेगी जीरो की, दूरी root two A upon two ही हो जाएगी का वर्ग माइनस के one upon four pi epsilon naught पाँच गुणा दस की घात माइनस छः और दस की घात एक गुणा दस की घात माइनस छः root two A upon two का वर्ग। ये कौन सा निकाला हमने, एफ फोर का मान लगा दिया। ये भी दोनों एक से हैं, ये सब कट जाएँगे और परिणामी बल जो है जीरो आ जाएगा। तो इन दोनों कारण में जीरो, इन दोनों कारण में जीरो, कुल बल अब निकाल देंगे, तब हम कहेंगे तब ओ पर परिणामी बल एफ बराबर जो है वो F dash plus F double dash zero plus zero और एफ बराबर जीरो बल आ जाता है। ये था परिणामी बल। इसके बाद अगला क्वेश्चन बता दो जरा, क्या था अभी अगला क्वेश्चन? हाँ जी, खत्म नहीं हुआ, दूसरा चालू होगा। अगला बताना। देखो देखो दो बिंदु आवेश हैं इसमें,
बराबर प्लस नौ
नाइन ई ई बीच की दूरी है ए।
और
वो कह रहे हैं तीसरा आवेश क्यू इसमें कहाँ रखे ताकि ये संतुलन में रहे, ये तो पूछ रहे हैं वो, कहाँ का मतलब वो दूरी पूछ रहे हैं। तो किसी एक आवेश की ओर से बता दो, इधर की ओर से बता दो या इधर की ओर से, तो हम मान लेंगे। माना नाइन ई आवेश से वह दूरी, दूरी एक्स है, एक्स है जहाँ, जहाँ निकाय संतुलन की अवस्था में है।
सर एक सर एक मीटर की दूरी पर है ये।
एक मीटर है, कोई बात नहीं, एक लिख देंगे, एक है, ए है,
सर एक मीटर की दूरी पर है।
हो गया। अरे सुनो, ए है,
सर एक
<laughs> देखो ए होगा तो ए में से घट जाएगा, वन होगा वन में से, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। आप सुन लो इधर, हमने इधर की साइड से, इधर की साइड से हमने एक्स मान लिया, यानी कि ये वाली दूरी हमने एक्स मान ली है, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, ये ए माइनस एक्स हो जाएगी, क्योंकि टोटल ए है, उसमें से एक्स कम करेंगे तो ए माइनस एक्स रह जाएगी। अब देखो हमें दो बार बल निकालना है, वो कह रहे हैं ऐसा कहाँ रखा जाए ताकि बल संतुलन में रहे, मतलब दोनों इधर का जो बल लग रहा हो वो इधर लग रहा हो, ये बल लगेगा एफ वन और ये बल लगेगा एफ टू। तो हम कहेंगे सबसे पहले माना प्लस नाइन आवेश से वह दूरी एक्स है जहाँ निकाय संतुलित है, तो हम कहेंगे नाइन ई तथा क्यू के मध्य बल। एक बात जिंदगी भर के लिए हमेशा याद रखना, जब दो आवेश होते हैं ना क्यू वन और क्यू टू, तो इनसे हमेशा बल बनेगा इनके बीच में, या इनके बीच में ऊर्जा हो सकती है। अगर खाली एक आवेश होगा ना तो वहां विद्युत क्षेत्र बनेगा या विद्युत विभव बनता है, याद रखना। तो दो आवेशों से जो होता है, अगर जो दो आवेश कहीं है तो वहां विद्युत क्षेत्र नहीं होगा, वहां फिर आपस में बल लगेगा उनके। एक आवेश है तो वो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है या विद्युत विभव लगेगा, यानी कि जब दो आवेश है तो यहाँ बल वाला फॉर्मूला लगेगा। ऐसे नहीं हवा में अपनी मर्जी से ना कभी क्षेत्र वाला लगा दें कभी कुछ लगा दें, तो यहाँ विद्युत बल लगेगा क्योंकि दूसरा आवेश भी मौजूद है। विद्युत क्षेत्र तब लगता जब एक ही आवेश के कारण निकालने होते, समझ गए। वो क्या पूछते तुमसे, वो ये आवेश का जिक्र न करते, वो कहते कि इन दोनों आवेशों के बीच में एक बिंदु ऐसा कहाँ है जहां पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य है, तो वहां हम ई वाला फॉर्मूला निकालते हैं। अब हम जो है वो एफ बराबर निकाल लेंगे, क्योंकि उसने दूसरा आवेश वहां रख दिया है, तब इन दोनों के मध्य तो बल लगेगा, तो एक बल हम इन दोनों के मध्य निकाल देंगे, एक बल इन दोनों के मध्य निकाल देंगे, दोनों को बराबर कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो एफ वन बराबर one upon four pi epsilon naught, एक तो आ जाएगा क्यू वन और एक आ जाएगा क्यू, इसे हमने क्यू वन मान लिया, इसे हमने क्यू टू मान लिया, Q one Q upon R square. Value लगा दो one upon four pi epsilon naught, Q one के मान है नाइन ई, क्यू का मान क्यू ही रहने दो, आर का मान कितना माना हमने एक्स, समीकरण नंबर एक आ गई है एफ वन बराबर। फिर हम निकालेंगे कि क्यू तथा ई के मध्य बल, क्यू तथा ई के मध्य बल, तो यहाँ आ जाएगा एफ टू बराबर one upon four pi epsilon naught, Q one की जगह तो यह आ जाएगा, मतलब यही एक आवेश ई बन गया, एक आवेश क्यू बन गया, दूरी कितनी हो जाएगी आपके, दूरी हो जाएगी ए माइनस एक्स का स्क्वायर। समीकरण नंबर दो, संतुलन की अवस्था में, देखो संतुलन की अवस्था में एफ वन बराबर एफ टू के हो जाएगा, तो एफ वन का मान जो है वो आ जाएगा one upon four pi epsilon naught nine E Q upon X square, one upon four pi epsilon naught E गुणा क्यू और ए माइनस एक्स का स्क्वायर। इससे तो ये कैंसिल हो गया और क्यू से क्यू कैंसिल हो गया, यहाँ बचेगा nine E upon X square और यहाँ बचेगा E upon A minus X square. E से ई भी कैंसिल हो गया, तिरछे गुणा कर देंगे तो नाइन ए माइनस एक्स का स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर। एक्स का अंडर रूट इस पर कर दो या इधर का अंडर रूट इधर कर दो, तो हम इधर का इधर कर रहे हैं, यानी कि अंडर रूट के नाइन ए माइनस एक्स कर रहे हैं एक्स बराबर, ये तीन वन का बाहर निकल जाएगा और ये ए माइनस एक्स वन का बाहर निकल जाएगा। हमें एक्स का मान निकालना है, अंदर गुणा कर देंगे three A minus three X बराबर एक्स, थ्री एक्स को उधर ले जाएँगे तो थ्री ए बराबर जो है वो फोर एक्स हो जाएगा, यानी कि एक्स बराबर क्या आ जाएगा, फोर नीचे पहुँच जाएगा ये, तो थ्री ए अपॉन फोर हो जाएगा, इतनी दूरी पर है। अगर कोई ये पूछता तुमसे कि यार इधर से दूरी बताओ, तो हम कहेंगे ई से दूरी जो है, तो ई से दूरी कितनी आएगी, वो ए में से घटा देंगे। ई से दूरी क्या थी, ए माइनस एक्स थी, एक्स का मान हमने निकाला ही है अभी अभी, तो यहाँ आ जाता थ्री ए अपॉन फोर, तिरछे गुणा कर देंगे तो four A minus three A upon four और यहाँ आ जाएगा ए अपॉन फोर, ये इधर से दूरी आ जाती। ठीक है जी, तो ये सवाल हो जाता है तुम्हारा। इससे अगला सवाल कौन सा है, प्लस, प्लस चार ई प्लस ई, हाँ बीच की दूरी, फिर वो ये तीसरा आवेश कहाँ रखा जाए। ठीक है जी, तो ये एक्स मीटर की दूरी पर हमने मान लेंगे, यही वाली थ्योरी लिख देंगे यहाँ। हाँ, तो इसमें थोड़ा सा सवाल आगे को और चलेगा। अब सुन लो भाई जरा, तो सबसे पहले तो हम वही निकाल लें, देखो मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ तुम्हें, एफ वन बराबर एफ टू हो जाएगा, यहाँ से इन दोनों के मध्य एफ वन बल लगेगा, इन दोनों के मध्य एफ टू बल लगेगा, समझ रहे हो, इन दोनों के मध्य एफ वन, इन दोनों के मध्य एफ टू, जैसा ये सवाल था, तो वही निकाल लें हम। एफ वन का मान कितना आ जाएगा, one upon four pi epsilon naught, Q का मान तो हो जाएगा ये, समझ में आ रहा है, क्यू वन क्यू टू, और दूरी कितनी हो जाएगी एक्स स्क्वायर बराबर एफ टू का मान कितना हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और क्यू, क्यू वन का मान तो ई हो जाएगा, ए क्यू हो जाएगा, दूरी कितनी हो जाएगी ए माइनस एक्स का स्क्वायर, यहाँ से यहाँ तक ए माइनस एक्स हो जाएगी। क्या हाँ आँख बंद कर लेते हो क्या उस टाइम पे? मैं लिख रहा होता हूँ तो उस टाइम पे बोल भी रहा होता हूँ। जैसे ये एक्स माना है तो यार एक्स है तो तुम अपना साफ लिखो ना, अपना अपना साफ लिखो। बताओ क्या लिखना मुझे बताओ, क्या चीज समझ में नहीं आ रही? चित्र में इतना बड़ा बना लूँगा, चीजें इतनी है कि चित्र घना घना तो होना ही होना है, उसे तो कोई रोक नहीं सकता, कितना भी साफ बना लो। और अगर बड़ा बड़ा चित्र बना लेंगे तो भाई साहब सवाल बोर्ड बन जाएगा, फिर क्या तरी-, तरीका होगा, कभी आधा कर दिया, चलो भाई आधा उतार लो, अब आधे उतार के आधे गप्पे मार रहे हैं, वो टाइम बिल्कुल ओरिजिनल बिल्कुल बराबर बिल्कुल बकवास जाता है। सवाल का तरीका यह है कि भाई साहब एक सवाल एक बार में पूरे बोर्ड पर हो जाए तो एक ही बार में बच्चे उतार लें, और अगर जो या तो चित्र बड़ा कर लो, सवाल आधा होगा, आधा होगा तो भैया आधा उतार लो, फिर आधा थोड़ी देर बाद होगा, थोड़ी देर बाद में क्या होगा, वो पूरा घंटा गोल हो जाएगा। ये पहली बार का नियम नहीं है, ये मुझे पता है कि क्या करते हैं, आधे उतार के बैठ जाएँगे, आधे बा-, आराम से बातें करते रहेंगे, आधे उतारते रहेंगे, फिर वो, वो फिर वो ये मजे लेते रहो आराम से। ये कोई भी चित्र है, चित्र सिंपल सा हमारे पास, जब मैं चित्र बना रहा होता हूँ उस टाइम पे मैं बोल भी रहा होता हूँ, तो सुने भी करे करो, देखे भी करे करो। अबे हमारे पास एक आवेश फोर ई है, एक आवेश ई है, हमने बीच में वो आवेश क्यू मान लिया, टोटल दूरी ए थी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स मान ली, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी बचेगी, ए माइनस एक्स, यहाँ से और यहाँ तक की दूरी बची। अब ये कुछ से कुछ नजर आएगा कोई बाहर से देखेगा तो, लेकिन जिसने बनता हुआ देखा उसे पता है कि ये क्या चीज है। अब तुम्हारे पास कॉपी है, तुम्हारे पास टाइम है, तुम तो अपना क्या पूरे पूरे पेज में बनाओ। यहाँ से इसके कारण बल एफ वन है, इसके कारण बल एफ टू है, फिर वही होना है, तो कितना भी बड़ा कर लो और बड़ा कर लो, चीजें यही आनी है। अब आ जाता है, यहाँ तक पता चला, इससे कैंसिल हो जाएगा, क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है जी। तुम लोगों को यहाँ भी समझ में नहीं आएगा, वो नहीं है। एफ वन के कारण निकाल लो, फिर अब इन दोनों के कारण निकालेंगे, one upon four pi epsilon naught, ये हमने क्यू वन मान लिया, इसे हमने क्यू टू मान लिया, एक आवेश ये है, एक आवेश ये है, Q one Q upon R square, और आर स्क्वायर की जगह क्या हो जाएगा, चलो वो तो हम लगा देंगे one upon four pi epsilon naught, Q one की जगह तो ई आ जाएगा, क्यू की जगह क्यू ई आ जाएगा, दूरी कितनी मानी है यहाँ से यहाँ तक, एक्स का स्क्वायर, समीकरण नंबर एक, एफ वन का मान, एफ टू का मान आ जाएगा one upon four pi epsilon naught, यहाँ आ जाएगा ई, यहाँ आ जाएगा क्यू और यहाँ आ जाएगा ए माइनस एक्स का स्क्वायर, समीकरण नंबर दो। संतुलन की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में, अब संतुलन की अवस्था में क्या हो जाएगा कि एफ वन बराबर एफ टू हो जाएगा। अब one upon four pi epsilon naught four E into Q और ये X square, one upon four pi epsilon naught E into Q upon A minus x square, इससे कैंसिल हो गया, क्यू से क्यू कैंसिल हो गया। Four E upon x square बराबर जो है वो E upon A minus x square, E से ई कैंसिल हो गया, तिरछी गुणा हो जाएगी four A minus x square बराबर एक्स स्क्वायर। इस पर अंडर रूट कर दो तो फोर ए माइनस एक्स का स्क्वायर बराबर एक्स, ये दो बन का बाहर निकल जाएगा, ये ए माइनस एक्स बन के बाहर निकल जाएगा। Two A minus two x बराबर एक्स, इसे उधर ले जाओ, टू ए बराबर टू एक्स प्लस एक्स बराबर थ्री एक्स, और यहाँ टू ए, तीन नीचे ले आएँगे, एक्स बराबर एक्स बराबर टू ए अपॉन थ्री। ये मान आ गया हमारा। अब मान तो आ गया, अब हमें मान निकालना होता है क्यू का भी। तो क्यू का मान निकालने के लिए एक समीकरण तो, दो समीकरण तो हमारे पास ही है, एक हमें तीसरी समीकरण और बनानी पड़ेगी, और वो तीसरी समीकरण कौन सी होगी? वो तीसरी समीकरण होगी इन दोनों आवेशों के कारण, मतलब Q1 व Q2 के मध्य बल, इन दोनों के मध्य बल निकालेंगे और वो F होगा। F बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, दूरी भी यहाँ से यहाँ तक ही लगेगी। तो यहाँ आ जाएगा one upon four pi epsilon naught, Q one का मान तो आ गया फोर ई, इसका मान आ गया ई, और यहाँ दूरी आ गई ए का स्क्वायर। समीकरण नंबर तीन। अब होता क्या है, संतुलन की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में अगर एफ वन बराबर एफ टू है ना, तो एफ वन बराबर एफ के भी हो गया, एफ टू बराबर एफ टू ये के इसके भी हो गया, यानी तुम्हारे पास दो रास्ते हैं आंसर निकालने, चाहो तो इन दोनों समीकरणों को बराबर ले लो या इन दोनों समीकरणों को बराबर ले लो, आंसर आ जाएगा। हमें क्यू का मान निकालना है, तो क्यू का मान इसमें भी है इसमें भी है, तो किसी में कोई सी भी एक समीकरण इसके बराबर कर दो। क्यों? क्योंकि जितना बल इन दोनों के मध्य लग रहा होगा इतना बल इतने इनके मध्य लग रहा होगा और इतना बल इन दोनों के मध्य भी लग रहा होगा, क्योंकि जब निकाय संतुलन में होता है तो सारे बल बराबर होते हैं। तो जी हाँ, अब इसमें आ जाता है, हम ऐसे लिखेंगे संतुलन की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में F बराबर एफ वन के कर देंगे हम, तो F का मान तो आ गया one upon four pi epsilon naught four E गुणा ई अपॉन ए स्क्वायर, यह आ गया, मतलब सॉरी ये वाला आ गया। एफ वन का मान यह आ जाएगा one upon four pi epsilon naught four E गुणा क्यू अपॉन एक्स स्क्वायर, ये एफ वन का मान आ गया, ये इसका आ गया। अब यहाँ से क्यू का मान निकालने के लिए एक तो इससे कैंसिल कर देंगे, चार से चार कैंसिल कर देंगे, यहाँ ई अपॉन ए स्क्वायर बराबर क्यू अपॉन एक्स स्क्वायर है। क्यू का मान निकालना है तो इसकी तिरछी गुणा कर देंगे, तो क्यू बराबर तुम्हें कुछ ऐसा नजर आएगा कि x square E upon A square, दिख रहे हैं, तिरछी गुणा हो गई है। एक्स का मान हमारे पास अभी अभी निकाला है हमने ये, क्यू बराबर इसकी जगह लगा देंगे टू ए अपॉन थ्री का वर्ग ई और अपॉन ए स्क्वायर। वैल्यू खोल देंगे फोर ए स्क्वायर अपॉन नौ गुणा E upon A square. A square से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया, यानी कि फोर ई अपॉन नौ आ गया क्यू का मान। ठीक है जी, क्यू का मान। अब बात आ जाती है, उसने पूछा कि आवेश कैसा होगा। ठीक है जी, आवेश कैसा होगा, धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा, दोनों में से एक बताना है हमें, क्योंकि ये फॉर्मूला देख कर पता नहीं चलता, हमें यहाँ हिसाब लगाना होता है। अब सोचो, देखो इधर हमें ये निकाय बनाना है, मतलब निकाय जो है हमें रोकना है, इधर प्लस है इधर प्लस है, बीच में हमने प्लस आवेश रख दिया, प्लस आवेश रख दिया, तो ये बल जो वो इधर की ओर को बल भी लगाएगा, इधर की ओर को लगाएगा, निकाय को रुकने नहीं देगा। अगर बीच में हमने क्या है कि इधर प्लस है इधर भी प्लस है, बीच में प्लस रख दिया, तो ये इधर को बल लगाएगा, ये इधर को बल लगाएगा, ये आपस में रुक नहीं पाएगा यहाँ। ठीक है जी, या ऐसा होगा कि जो ज्यादा वाला है वो अपनी ओर को खींच लेगा इसे, ऐसा भी हो सकता है, या एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। अब बात करते हैं ऋणात्मक आवेश की। तो ऋणात्मक आवेश में क्या है कि जैसे हमने यहाँ ऋणात्मक आवेश रखा तो इन दोनों के मध्य आकर्षण बल लगेगा, ये रोक कर रखेगा, इन दोनों के मध्य आकर्षण बल लगेगा, ये रोक कर रखेगा, निकाय संतुलन की अवस्था में आ जाएगा। तो संतुलन की अवस्था के लिए अगर जो यहाँ धनात्मक आवेश रखते हैं तो ये प्रतिकर्षित करेगा, ये प्रतिकर्षित करेगा, ये यहाँ रुक नहीं पाएगा। जैसे कि दो चुंबक के सिरे आपस में तुम ऐसा करके रोक नहीं सकते, कभी देखे हैं किसी ने दो चुंबक के सिरे आपस में एक से एक से सिरे हों, प्लस प्लस ही हो तो, या उत्तरी उत्तरी ध्रुव हो तो आपस में रुकते नहीं है, ऐसा होते रहेंगे। उसमें से एक उत्तरी हो एक दक्षिणी हो तो चिपक जाते हैं। तो ऐसे ये है आवेश, यहाँ हमें सोचना पड़ेगा, यहाँ आवेश जो है वो ऋणात्मक होगा तो ये निकाय संतुलन में होगा, वरना नहीं होगा। तो हम क्या बोल देंगे यहाँ कि अतः, अतः आवेश, आवेश का मान ऋणात्मक होगा और संतुलन अस्थायी होगा। ये स्थायी अस्थायी का क्या चक्कर होता है भाई? स्थायी संतुलन वो होता है जो एक बार बन गया वो टूटे नहीं, और अस्थायी का मतलब होता है कि जब तक चल रहा है चल रहा है, जब तक हम इसे हटाना चाहें तो वो हट जाएगा। तो ये अस्थायी रहता है संतुलन, क्यों? क्योंकि जब भी हम इसे हटाना चाहेंगे ये संतुलन अपना आप बिगड़ जाएगा। तो कभी भी इसे हटा सकते हैं, कभी भी संतुलन बना सकते हैं, अस्थायी संतुलन रहता है। स्थायी संतुलन वो होता है कि एक बार हो गया तो आप उसका तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ये होता है। तो यहाँ से तुम्हें सवाल शुरू करने हैं, ये करना है, ये करना है, ये करना है। और आज के चार तीनों सवाल जितने भी हैं इनमें से कोई सा एग्जाम में जरूर आ जाएगा, खासकर इन दोनों में से, लास्ट वाले दोनों में से।